आज नवरात्रि तिथि का तीसरा दिन है। आज मैं आपको बताऊंगा कि नवरात्रि तिथि में तीसरे दिन आपको किस स्वरूप की आराधना करनी है और उनकी आराधना की विधि क्या हो। माँ दुर्गा जी की तीसरी शक्ति का नाम चंद्रघंटा है। नवरात्रि उपासना में तीसरे दिन इनकी पूजा का अत्यधिक महत्व बताया गया है और इस दिन इन्हीं के विग्रह का पूजन आराधन किया जाता है। Maa Chandraghanta की कृपा से अलौकिक वस्तुओं के दर्शन होते हैं, दिव्य सुगंधियों का अनुभव होता है तथा विविध प्रकार की दिव्य ध्वनियां आपके कर्णों में सुनाई देती हैं। ये क्षण किसी भी साधक के लिए अत्यंत सावधान रहने के होते हैं, क्योंकि ये उस बात के द्योतक हैं, ये उस बात के लक्षण हैं कि आप जो साधना कर रहे हैं, अगर आपको ये अनुभव होता है कि आपके कान में आपको कुछ संगीतमय ध्वनियाँ सुनाई दे रही हैं या आपको कुछ अजीब सी, कुछ अच्छी सी सुमधुर सुगंध आने लगी अचानक, इत्र की, सेंट की, परफ्यूम की, तो ये समझ लीजिए कि देवी की कृपा जो है वो आपके ऊपर आने लगी है और आपकी जो साधना प्रक्रिया है वह बिल्कुल सही मार्ग पर आगे बढ़ रही है। तो जब आपको ऐसा अनुभव हो तो इस अनुभव को प्राप्त करके आप अपनी साधना के लिए और ज़्यादा सचेत हो जाइए और अलर्ट हो जाइए, क्योंकि अब आप बिल्कुल सही मार्ग पर बढ़ रहे हैं, इसमें किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आनी चाहिए। माँ का ये जो स्वरूप है वह परम शांतिदायक और कल्याणकारी स्वरूप है। माता के मस्तक पर घंटे के आकार का अर्धचंद्र स्थापित है, इसी कारण से इन्हें चंद्रघंटा देवी कहा जाता है। इनके शरीर का रंग स्वर्ण के समान चमकीला है। माता के दस हाथ हैं। इनके दसों हाथों में खड्ग आदि शस्त्र तथा बाण आदि अस्त्र विभूषित हैं। इनका वाहन सिंह है। इनकी मुद्रा युद्ध के लिए उद्यत रहने वाली है, अर्थात ये जो युद्ध की मुद्रा है आपके ऊपर आने वाले किसी भी काल को टालने के लिए माता तत्पर रहती हैं, ऐसा स्वरूप मानना चाहिए। हमें चाहिए कि अपने मन, वचन और कर्म एवं काया को विहित विधि विधान के अनुसार पूर्णतः परिशुद्ध करके और पवित्र मन के साथ Maa Chandraghanta के शरणागत होकर के उनकी उपासना और आराधना करें, उसमें आप तत्पर रहें। उनकी उपासना से हम समस्त सांसारिक कष्टों से विमुक्त होकर के सहज ही परम पद के अधिकारी बन सकते हैं। हमें निरंतर उनके पवित्र विग्रह को ध्यान में रखते हुए साधना की ओर अग्रसर होने का प्रयत्न करना चाहिए। उनका ध्यान हमारे इहलोक और परलोक दोनों के लिए परम कल्याणकारी और सद्गति देने वाला होता है। प्रत्येक सर्वसाधारण के लिए आराधना योग्य ये मैं जो सरल सा मंत्र आपको बता रहा हूं, इसका अर्थ बहुत ही स्पष्ट है। मां जगदम्बे की भक्ति पाने के लिए किसी भी साधक को इस मंत्र को कंठस्थ कर लेना चाहिए और नवरात्र की आज तृतीया तिथि में इसका जाप आपको अवश्य करना चाहिए। यह मंत्र इस प्रकार है: या देवी सर्वभूतेषु चंद्रघंटा रूपेण संस्थितां नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इसका अर्थ बेहद सरल है, अर्थात हे माँ सर्वत्र विराजमान और चंद्रघंटा के रूप में प्रसिद्ध माँ अम्बे, आपको मेरा बार बार प्रणाम है। या आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि मैं आपको बारंबार प्रणाम करता हूँ, हे माँ तुझे सब पापों से मुझे मुक्ति देनी है।
इस दिन किसी कन्या को बुला करके यदि आप उसका पूजन करते हैं तो बहुत अच्छा लाभ मिलता है और पूजन करने के बाद आपको उसे कुछ भोजन भी अवश्य कराना चाहिए। भोजन में प्रमुख तौर पर दही और हलवे का भोग होना बहुत ज़्यादा अनिवार्य है। भेंट में कलश और मंदिर की घंटी का भेंट करना आज की तिथि में बहुत अच्छा लाभ देता है। माता को यदि आपको भोग लगाना है तो विशेष भोग जो आप अर्पित करेंगे वो दूध से बना हुआ कोई नैवेद्य होना चाहिए, कोई खोए का मिष्ठान हो या फिर घर में आप माता के लिए खीर भी भोग लगा सकते हैं बना करके अपने हाथों से साफ सफाई से बनाइए, माता को अर्पित करें और उसका कुछ अंश जो है किसी ब्राह्मण को दान करें। इससे आपको अपने दुखों से मुक्ति मिलेगी और परमानंद की प्राप्ति होती है। तो ये तो थी तृतीया तिथि में Maa Chandraghanta की पूजा आराधना की सारी संपूर्ण विधि। अब मैं आपको बताऊंगा कि महाविद्या के किस स्वरूप की आज आप तृतीया तिथि में और किस विधि के अनुसार आराधना करें।